जय हिंद साथियों, आज मैं भारतीय सेना की उस टुकड़ी के बारे में आपको बताता हूं जो कि भारतीय सेना की इकलौती कोर यूनिट है जिसमें कि male और female दोनों ही होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप बोलते होंगे कि female तो सर कोर ऑफ सिग्नल्स में भी होती है, ई एम सी में भी होती हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहूँगा कि वो कमीशनड ऑफिसर्स होते हैं। मैं एज ए जवान की बात कर रहा हूँ कि corps of military police यानी कि सेना पुलिस भारत की एकमात्र वह कोर रेजिमेंट है जिसमें कि male और female दोनों ही होते हैं। और फ्रेंड्स, दोनों का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है आपको पूरा वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करूं उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको army tips, army recruitments plus army की जो पॉलिसी है उनके बारे में आपको अपडेट मिलती रहती है। तो without wasting any time let's start. Friends, video शुरू करूं उससे पहले corps of military police की स्थापना और उनसे जुड़ी थोड़ा जानकारी आपसे साझा करना चाहता हूं। तो friends, corps of military police का जो आप बोल सकते हैं गठन हुआ था वो नाइनटीन थर्टी नाइन से में हुआ था और इसका जो कोर डे है वो अठारह अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय सेना की यह वह यूनिट है जिसमें male और female इकट्ठा काम करते हैं, जिसका बेनिफिट लैंगिक अपराध को रोकना भी होता है और इसका बहुत सारे काम होते हैं, आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि corps of military police का सेना में काम क्या होता है। तो friends, corps of military police यानी कि जब ये वर्ड आता है आपके दिमाग में छब्बीस जनवरी की परेड दिखती होगी और इनफील्ड में जो करतब दिखाते हैं सैनिक आपको वो नजर आते होंगे। फ्रेंड्स, बता दूं आपको कि corps of military police में इनका जो काम होता है वो मेन काम होता है सेना के डिसिप्लिन को बरकरार रखना, साथ ही सेना के डिसिप्लिन पर नियंत्रण रखना और साथ ही आर्मी कैंट, चाहे वो युद्ध स्तर पे हो, चाहे वो शांति काल में हो, चाहे युद्ध के काल में हो, छावनियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी और उनके डिसिप्लिन की जिम्मेदारी भी corps of military police के जिम्मे होती है। फ्रेंड्स, आपने सुना होगा कोर्ट ऑफ मार्शल या जनरल कोर्ट मार्शल या कोई भी आर्मी इन्वेस्टिगेशन तो बिना corps of military police यानी कि सेना पुलिस के के जांच के बिना पूरी नहीं होती है। आप आपको बताना चाहूँगा कि सेना में कोई भी चाहे एक्सीडेंटल केस हो, चाहे किसी भी प्रकार का कोई केस हो, चाहे पुलिस केस हो, सेना के जवान को तब तक पुलिस हाथ नहीं लगा सकती जब तक कि सैन्य पुलिस उसको किसी सिविल पुलिस के अंडर में नहीं करती है। और इस पूरी प्रक्रिया में पहले सेना की एन ओ सी लेनी पड़ती है, सेना पहले कार्रवाई करती है, उसके बाद ही सेना पुलिस उनको सिविल पुलिस के अंडर में देती है। दोस्तों, corps of military police के जवान का जिम्मा सी ओ एस या बड़े बड़े अधिकारियों को पायलट सेवा भी मुहैया कराना होता है। जैसे हमारे सी ओ एस हो, सी ओ एस यानी कि जो आपके chief of the army staff है उनकी पायलट सेवा प्लस आपके सी डी एस की जो पायलट सर्विसेज होती है वो corps of military police के जिम्मे होती है। यानी कि जो उनकी सुरक्षा या उनका कह सकते हैं कि आप जो मार्गदर्शन, जो फर्स्ट वाहन होता है पायलट का, वो corps of military police का ही होता है।
साथियों, तो आप बोल सकते हैं कि चाहे सुरक्षा का मामला हो, चाहे नियंत्रण का मामला हो, चाहे डिसिप्लिन का हो या सैन्य जांचों का मामला हो, सारे ही काम में corps of military police के द्वारा किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बता देता हूं कि इसमें महिलाओं को क्यों लिया गया। तो फ्रेंड्स, एक तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जहां आज महिलाओं को सब जगह सम्मान बराबर दिया जाता है, उसी प्रकार Indian army ने भी ये शुरुआत की है। तो शुरुआत इनकी corps of military police से हुई है, क्योंकि सेना की एक अनुशासन यूनिट है जो कि सैन्य मामलों की पूरी जांचें करती है। और धीरे धीरे मेरा पूरा मानना है कि शायद आने वाले टाइम पे हर जगह हर क्षेत्र में महिलाएं पुरुषों के साथ ही नजर आएंगी। तो फ्रेंड्स, बता देता हूं आपको इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है और ये किस प्रकार Indian army की अन्य यूनिटों से इनके फिजिकल या मापदंड अलग अलग हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको मेल का ही बताऊंगा और आपको फीमेल का भी बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फीमेल की। तो फीमेल के लिए हाइट होनी चाहिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, वहीं जेंट्स की हाइट होनी चाहिए एक सौ तिहत्तर सेंटीमीटर। फ्रेंड, जेंट्स के लिए जो वेट का क्राइटेरिया वो है पचास चेस्ट सतहत्तर। और अब उसके बाद में जाते हैं एजुकेशन पे। ये हाइट का हो गया, हाइट मैंने बता दिया जिस प्रकार, और आपने देखा होगा soldier G D, soldier technical, इनके लिए स्टेट वाइज अलग अलग हाइट का क्राइटेरिया है, लेकिन corps of military police का बिल्कुल क्लियर है, एक सौ तिहत्तर हाइट आपकी होनी चाहिए, आप कहीं से भी हो। उसी प्रकार महिलाएं भी कहीं से हो, उनकी हाइट होनी चाहिए आपकी एक सौ बावन सेंटीमीटर। लेकिन नेपालीज, गोरखा, गढ़वाली, कुमाऊनी, इनके लिए हाइट में छूट रहती है, इनके लिए फीमेल की हाइट होनी चाहिए एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर। अब फ्रेंड्स बात करते हैं एजुकेशन क्राइटेरिया की। एजुकेशन क्राइटेरिया फ्रेंड्स इनका होना चाहिए टेंथ पास विद पैंतालीस परसेंट और हर एक सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट से एबव मार्क। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपका एजुकेशन क्राइटेरिया। उसके बाद बात करते हैं फिजिकल की। सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल में आपके फीमेल की। फीमेल का इवेंट होगा पहला सोलह सौ मीटर, और सोलह सौ मीटर का जो आपकी दौड़ होगी, अगर आप सात मिनट तीस सेकंड के अंदर में आ जाते हैं तो आपको एक्सीलेंट ग्रुप में माना जाएगा और आपके पूरे नंबर मिलेंगे आपको। तो वहीं जेंट्स का जो दौड़ होती है वो होती है आपकी पाँच मिनट तीस सेकंड तक आएंगे तो आप एक्सीलेंट में आएंगे। पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड से पहले आने वालों को सेकंड ग्रुप में मिलेगा और अड़तालीस नंबर मिलते हैं। तो उसी प्रकार महिलाओं का नेक्स्ट इवेंट है आपका लॉन्ग जंप दस फीट की, और फीमेल का है आपका नाइन फीट डिच, यानी कि उनको गड्ढे के ऊपर से कूदना है, इनको नॉर्मल लॉन्ग जंप करनी है। अब थर्ड पार्ट है आपका हाई जंप का। तो फीमेल को हाई तीन फीट की हाई जंप करनी है और जेंट्स का होता है आपका टेन पुलअप्स का। तो फ्रेंड्स जेंट्स का होता है टेन पुलअप्स का। उसके बाद में जेंट्स का नेक्स्ट इवेंट होता है जिगजैग बैलेंस और नाइन फीट डीप, जिसके की कोई नंबर नहीं जुड़ते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आपकी फिजिकल की कार्रवाई। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है आपका medical का। तो medical चाहे जेंट्स हो चाहे चाहे male हो चाहे female हो, मेंटली और physical हेल्थ दोनों की फिटनेस मस्ट इंपॉर्टेंट है आर्मी में। मेडिकल का क्राइटेरिया आप लोगों का बहुत साफ है कि आपको बिल्कुल शारीरिक और मानसिक रूप से फिट होनी चाहिए। जो मेडिकल में पास हो जाता है फिर उसका नेक्स्ट होता है आपका इवेंट रिटन टेस्ट का। दोस्तों अगर रिटन एग्ज़ाम की बात करें तो रिटन एग्ज़ाम का मैं आपको क्लासिफिकेशन कर देता हूँ। हंड्रेड नंबर का आपका रिटन का रिटन एग्ज़ाम होता है और जिसमें आपके जनरल नॉलेज के पूछे जाते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन थर्टी नंबर के। उसके बाद आपका नेक्स्ट पार्ट होता है आपका मैथ का। मैथ में पूछे जाते हैं आपके दस क्वेश्चन बीस नंबर के। और उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका जनरल साइंस, और जनरल साइंस में बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे चालीस नंबर के। और उसके बाद में लास्ट पार्ट होता है आपका रीजनिंग का। रीजनिंग में आपके पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं दस नंबर के। यानी कि कहने का मतलब है कि इसमें जो सबसे बड़ा पार्ट्स है वो है आपका जनरल साइंस का, जो कि अकेले चालीस नंबर का है। तो आपका हंड्रेड नंबर का paper, total number of question fifty और नेगेटिव मार्किंग है जीरो पॉइंट टू फाइव की। तो फ्रेंड्स रिटर्न का एग्जाम का पूरा बता दिया मैंने आपको। सौ नंबर का पेपर होता है और हर एक नंबर के लिए आपको दो नंबर मिलते हैं, यानी कि एक अगर आपका सही उत्तर है तो उसके आपके दो नंबर मिलते हैं। तो फ्रेंड्स इन तीन, उसका प्रोसेस तो तीन होगी आपका, physical, medical और रिटर्न। आपकी फाइनल मेरिट बनती है आपकी physical और आपके रिटर्न के आधार पे। तो जो सिलेक्शन हो जाता है उसका भारतीय सेना की corps of military police में welcome होता है, यानी कि आप भारतीय सेना की corps of military police में जाने के लिए सक्षम होते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करें। इसी प्रकार की आर्मी रिक्रूटमेंट, आर्मी मोटिवेशन और डिफेंस से संबंधित जानकारी के लिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए ex-army soldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।